सो हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं CPPNET की मेरिट लिस्ट कब आएगी और आपको कितने नंबर पर कोर्स मिल जाएगा। तो इस वीडियो में बने रहना। मैं आपको लास्ट ईयर का डेटा भी बताऊंगा कि कितने नंबर पर कोर्स मिला था और रैंक कब आएगी। तो रैंक वैसे आज है तीस, तो फर्स्ट फर्स्ट अगस्त या सेकेंड अगस्त को आपका जो रैंक है वो पता चल जाएगा, क्योंकि पिछले साल भी रैंक आपकी आ गई थी। हो सकता है कि मंडे को आपकी रैंक देखने को मिल जाए, तो आप लोग मंडे तक वेट करिए, आपको रैंक देखने को मिल सकती है। क्योंकि ये लोग, इन लोगों का प्रोसीजर बहुत फास्ट होता है, ये सारा काम जल्दी से जल्दी करते हैं, लेट नहीं करते। आप लोगों का रिजल्ट भी तीन घंटे में रिलीज कर दिया, उसके बाद आपकी रैंक भी बहुत जल्दी आएगी। तो ये जो मेरिट लिस्ट आपको दिख रही है 2020 की है, लेकिन इस बार मेरिट लिस्ट नहीं आएगी, आपको सिर्फ मेरिट रैंक आपके स्कोर कार्ड में ही देखने को मिलेगी। जो रिजल्ट आएगा उसमें आपका स्कोर मिलेगा, आपकी रैंक मिलेगी और कैटेगरी रैंक मिलेगी, लेकिन इस तरीके की मेरिट लिस्ट नहीं आएगी। ये 2020 की है और 2020 में जिनकी फर्स्ट रैंक थी उनके नंबर जो आए थे वो आए थे बयासी। आप देख सकते हो बयासी नंबर पे ये टॉपर थे 2020 में। बट अभी जो लास्ट ईयर हुआ है तो उसमें करीब 88, 89 तक भी टॉपर गए थे। तो अब हम बात करते हैं कि आपके नंबर कितने होंगे तो आपको कोर्स मिल जाएगा। तो लास्ट ईयर की मैं बात करूं तो मैंने हर राउंड पर वीडियो बनाया था कि किस किस बच्चों को सीट अलॉट हुआ है। तो मेरे पास जो डेटा है, पिछले साल उनतालीस नंबर पर एससी कैटेगरी को सीट अलॉट हुआ था और 40 नंबर पर ओबीसी कैटेगरी को भी सीट अलॉट हुआ था। तो जिनके 40 प्लस हैं, इस बार जिनके 40 प्लस हैं वो लोग बिल्कुल उम्मीद लगा के बैठे हैं, उनको कोई ना कोई पैरामेडिकल का कोर्स मिल सकता है। बट इसके नीचे चांस मुझे नहीं लग रहा है, 40 के नीचे चांस है, क्योंकि लास्ट ईयर भी नहीं हुआ था। बट इस बार ये है कि पिछले साल क्या है कि पेपर इसका दिसंबर में हुआ था, तो बच्चों को पढ़ने का जो टाइम है वो बहुत ज़्यादा मिला था। बट इस बार अभी 20 दिन मिला है, तो काफ़ी बच्चों ने जब फॉर्म भरा तब जाके पढ़ना स्टार्ट किया, तो उतना अच्छा वो कर नहीं पाए। तो हो सकता है कट ऑफ लो भी जाए और हो सकता है हाई भी जाए, क्योंकि पेपर काफ़ी बच्चों के द्वारा पता चला है कि पेपर पिछले साल की तुलना में काफ़ी इजी था। तो ऐसा हो सकता है कि कट ऑफ थोड़ा हाई भी जा सकती है, लो भी जा सकती है। लो जाने के थोड़ा चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि बच्चों को पढ़ने का टाइम कम मिला था। तो अब हम बात करते हैं कि डिग्री कोर्स के लिए कितने नंबर होने चाहिए। तो एससी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो हर साल लगभग पहले बीएससी नर्सिंग होता था तो एससी कैटेगरी वालों को 56 नंबर पर बी फार्मा, बी फार्मा और बीएससी नर्सिंग भी मिल जाता था। बी फार्मा और बीएससी नर्सिंग नर्सिंग 56 नंबर पर मिल जाता था। और ओबीसी की बात करें तो 63, 63 और 64 पर बीएससी नर्सिंग और बी फार्मा मिल जाता था। और जनरल की बात करें तो जनरल का 68 तक बी फार्मा और बीएससी नर्सिंग आराम से मिल जाता था। तो इस साल बीएससी नर्सिंग है नहीं तो ज़्यादातर बच्चों का टारगेट बी फार्मा और जीएनएम होगा। तो एससी कैटेगरी का अगर साठ नंबर हैं, साठ नंबर हैं तो आप हर कोर्स के लिए एलिजिबल हो, चाहे जो कोर्स आपको चाहिए मिल जाएगा। और ओबीसी, अगर ओबीसी का भी 64 है तो आप हर कोर्स के लिए एलिजिबल होगे। और ईडब्ल्यूएस वाले भी अगर चौंसठ नंबर होंगे तो वो भी हर कोर्स के लिए एलिजिबल होंगे। और जनरल की अगर बात करें तो कम कम से कम 67 से 68 नंबर अगर होंगे तो उनको कोई ना कोई कोर्स मिल जाएगा, जो भी उनको चाहिए वो मिल जाएगा। अब हम बात करें कि अगर आपको कोर्स चाहिए तो कितने नंबर पे मिलेगा। अगर आपको पैरामेडिकल का कोर्स चाहिए, अगर आपके 45 नंबर हैं तो आपको 100 परसेंट आप डॉक्यूमेंट अपने तैयार रखिए, आपको कोर्स मिल जाएगा, ये 100 परसेंट कन्फर्म है। इसके नीचे है तो आपको लास्ट राउंड तक वेट करना होगा, ठीक है। और मैंने बता दिया बी फार्मा जीएनएम के लिए इतने नंबर होने चाहिए। और अगर आपको कोई ना कोई बैचलर चाहिए तो पचपन पचपन प्लस पे हो जाएगा, एससी का भी और ओबीसी का भी पचपन प्लस पे हो जाएगा, और साठ प्लस पर जनरल का भी कोई ना कोई बैचलर मिल जाएगा, कोई ना कोई बैचलर आराम से मिल जाएगा। और इसके नीचे पैरामेडिकल के कोर्स आराम से मिल जाएंगे, जिसका भी फोर्टी फाइव तक होगा तो उसको आराम से पैरामेडिकल बहुत आराम से अलाट हो जाएगा। और इसके नीचे भी मैंने बोला ना कि लास्ट ईयर चालीस और उनतालीस नंबर पर भी पैरामेडिकल कोर्स अलाट हुआ है तो मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं हम एसटी की, तो एसटी का तो पच्चीस से तीस नंबर भी होगा तो कोई ना कोई आराम से कोर्स मिल जाएगा। हो सकता है पच्चीस से तीस नंबर पर बैचलर भी एसटी कैटेगरी को मिल जाए। और फिजिकल हैंडीकैप, फ्रीडम फाइटर, तो इन लोगों का तो सब लास्ट लास्ट रैंक तक जाता है और पहले ही राउंड में अलाट हो जाता है। फर्स्ट राउंड में ही शायद एसटी कैटेगरी को, पीएच और एफएफ फ्रीडम फाइटर सभी को फर्स्ट राउंड में ही कोर्स शायद अलाट हो जाता है, लास्ट रैंक तक के बच्चों को मिल जाता है फर्स्ट राउंड में ही। तो कम नंबर होंगे एसटी का तो उनको भी मिल जाएगा, पीएच होगा तो उनको भी मिल जाएगा, फ्रीडम फाइटर होगा तो उनको भी मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि कितने नंबर पर कितनी रैंक बनती है। थोड़ा सा यहाँ पर आप इक्यावन नंबर है, यहाँ पर आप देख सकते हो, इस यहाँ पर इक्यावन नंबर है, इक्यावन नंबर, तो इक्यावन नंबर पर कितनी रैंक बन रही है, तो यहाँ पर इक्यावन नंबर पर आठ सौ सत्रह रैंक बन रही। बट पिछले साल की मैं आपको बात बता दूं तो चालीस नंबर पर दो हज़ार के आसपास रैंक बनी थी।
चालीस नंबर पर दो हज़ार के आसपास रैंक बनी थी। तो यहाँ आप देख सकते हो, इस साल भी कुछ ऐसा ही जाएगा क्योंकि बच्चों को पढ़ने का टाइम बहुत ही कम मिला है, तो हो सकता है कट ऑफ लो जाए। फिर भी कोई सवाल है तो आप लोग कमेंट करना। telegram group का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर भी आके हमसे पूछ सकते हो। और ये अगर आपको रैंक चाहिए तो आप लोग ज़रूर बता देना, मैं अपने telegram group पे इस रैंक लिस्ट को अपने telegram group पे डाल दूँगा, तो वहाँ पर आप लोग ज़रूर देख लेना। तो यहाँ पर सत्रह सौ जो रैंक बनी थी वो पैंतालीस नंबर पर बनी थी। तो इस साल का पेपर थोड़ा सा इजी था पिछले साल की तुलना में, तो चांस ये भी बन सकता है कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाए। फिर भी आप लोग उम्मीद बना के बिल्कुल रख सकते हो, आपको कोई ना कोई कोर्स मिल सकता है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।